जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. एक बार फिर से भारतीय नौसेना ने अपने पराक्रम को समुद्र में दिखाया है और भारतीय नौसेना के मार्कोस कमांडोज के द्वारा जो है 21 क्रू मेंबर्स जो कि MV लीला शिप में आपके हाईजैक हुए थे उनको सक्सेसफुली रेस्क्यू किया है। तो पूरा पराक्रम क्या है उसको हम आज के सेशन में जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अभी तक काफी तेजी से पायरेट्स की घटनाएं आपकी हो रही हैं, मेनली रेड सी में और अरबियन सी में। तो इसलिए भारतीय नौसेना पहले से भी आपका चौकन्नी थी और Indian Navy ने अपने वॉरशिप्स अरबियन सी में डिप्लॉय किए हुए थे। ये घटना आपके 5 जनवरी की है, जहां पर Indian Navy को सूचना मिलती है कि एक शिप है जिसका नाम है MV Lila Norfolk शिप, उसमें टोटल 21 क्रू मेंबर्स आपके सवार रहते हैं और 21 में से 15 भारतीय रहते हैं। और भारतीय नौसेना उस जो हाईजेक शिप है उसको बचाने के लिए अपने ऑपरेशन को आपका स्टार्ट करती है। भारतीय नौसेना के द्वारा हमारे guided missile destroyer INS Chennai को वहां पर डिप्लॉय किया जाता है, जहां पर हमारी भारतीय नौसेना अपने हेलीकॉप्टर से उस पूरे एरिया का निरीक्षण करती है और मार्कोस कमांडो के मदद से जो है उस आपके शिप पे जो कि हाईजैक की गई थी सोमालिया के द्वारा, सोमालियन जो पायरेट्स होते हैं उनके द्वारा जो हाईजैक की गई थी उस पे वो ऑपरेशन चलाते हैं। सबसे पहले तो वो पूरे एरिया का एक सर्वेलेंस कर लेते हैं, उनके पास मैपिंग रहती है, इमेजेस रहते हैं और इसके बाद जो हाईजैक का अटेम्प्ट रहता है उसको आपका नलीफाई करने के लिए वो अपने इस ऑपरेशन को चलाते हैं। जैसे ही Indian Navy वहां पर पहुंचती है तो जितने भी आपके पायरेट्स होते हैं, लुटेरे रहते हैं, वो सभी पूरे जहाज को छोड़कर चले जाते हैं और भारतीय नौसेना के जो हमारे मार्कोस कमांडोज हैं उनके द्वारा जो है पूरे जो शिप को जो है एक बार देखा जाता है और जो 21 क्रू मेंबर्स हैं उनको आपका रेस्क्यू किया जाता है। इसमें भारतीय नौसेना ने अपने मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट, साथ ही साथ अमेरिका के M Q nine B Predator drone Integral Halos का आपका इस्तेमाल किया। अभी जो एम प्रीडेटर ड्रोन्स हमारे पास हैं उसको हमने अमेरिका से लीज पर लिया हुआ है और अभी 31 प्रीडेटर ड्रोन्स की डील आपकी चल रही है जिसको जल्द ही आपका फाइनलाइज किया जाएगा और 31 ड्रोन्स जो है भारत को आपका मिलेंगे, जिसमें लगभग 18 के करीब भारतीय नौसेना इस्तेमाल करेगी और बाकी के 13 जो है भारतीय वायुसेना के द्वारा इस्तेमाल किए जाएंगे। तो यहाँ पर प्रीडेटर ड्रोन्स की मदद ली गई और इसमें हेलीकॉप्टर और गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर ने आपका अहम भूमिका निभाई है। मार्कोस कमांडो जो कि भारतीय नौसेना के एलीट आपके स्पेशल फोर्सेस के कमांडो रहते हैं, उनको ये आपकी जिम्मेदारी दी गई थी कि उन सभी नागरिकों को, भारत के नागरिकों को और जो भी अदर छह हैं उनको आपका बचाना है और इस मिशन में वो सक्सेसफुल आपका रहते हैं। भारतीय नौसेना ने पूरे भारतवासियों को आपका सूचित किया है। ये जो आपका बल्क कैरियर था वो एक ट्रांसपोर्टिंग कार्गो था जो कि ब्राजील से लेकर बहरीन तक आपका जा रहा था। इस जैसे ही सूचना नौसेना को मिलती है कि इस प्रकार की घटना की गई है तो नौसेना तुरंत ही वहां पर डिप्लॉयड होती है और अपने मार्कोस कमांडो को ले जाकर जो है वहां पे इस ऑपरेशन को आपका अंजाम देती है। इसमें कहा गया है कि no pirates have been found as of now, the operation is underway and successfully completed. अगर मैं बात करूं उस पूरे रीजन की, अरबियन सी का पूरा रीजन जो इंडियन ओशन की तरफ भी आता है, तो उसमें हमने अभी तक टोटल थ्री वॉरशिप को आपका डिप्लॉय किया है। पहली आपकी आईएनएस कोची, आईएनएस कोलकाता और आईएनएस मार्मोगांव, साथ ही साथ INS Chennai. तो ये तीन चार हमारे गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स हैं जिसकी हेल्प से हम अपने मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंडियन ओशन और अरबियन सी में चाक चौबंद कर रहे हैं। और भारत ये चाहता है कि जितने भी हमारे कार्गो वेसल्स होते हैं जो कि इस रूट पर आपके चला करते हैं, उनको किसी भी प्रकार से कोई भी दिक्कत परेशानी का सामना ना करना पड़े। अब ये हाईजैकिंग क्या होती है शिप की, तो ये भी मैं आपको बता दूं। बहुत सारे ऐसे देश हैं, मेनली जो अफ्रीकन कंट्रीज है, सोमालिया है, नाइजीरिया, ये सब क्या करते हैं, इनके जो पायरेट्स होते हैं, एक प्रकार से आप कह लीजिए गुंडे होते हैं, लुटेरे होते हैं, तो ये शिप्स की हाईजैकिंग करते हैं। ये उस शिप को आपका चारों तरफ से घेर लेंगे छोटे छोटे बोट्स के द्वारा। इनके पास आपके ए के फोर्टी सेवन जैसे काफ़ी खतरनाक हथियार होते हैं और फिर उस शिप पर आपका चढ़कर उस आपके कैप्टन को कहेंगे कि आप इसका रूट बदलो और जहां पे हम कह रहे हैं उस तरफ आप ले जाओ। सोमालिया इसमें सबसे ज़्यादा आपका हम कह सकते हैं कि विवादित देश है जिसके लोगों के द्वारा ये कुकृत्य आपके किए जाते हैं। वहीं पर अगर हम दूसरा पर्सपेक्टिव देखें रेड सी का, तो वहां पे भी ये घटनाएं हो रही हैं। अगर हम INS Chennai की बात करें जिसको इस बार इस ऑपरेशन डिप्लॉय किया गया था, तो ये थर्ड और लास्ट शिप है Kolkata class steel guided missile destroyer की, जिसको भारत की ही company Mazagon dock ship builders limited के द्वारा बनाया गया है। सत्रह अप्रैल 2017 को INS Chennai को आपका डेडिकेट किया गया था और ये पूरे हमारे मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल रहा करती है। एक इलाका आप यहाँ देखिए, यहाँ पर सोमालिया आप देख पा रहे हो साउथ में है ना, जहां पर आपका गल्फ ऑफ अदन आता है। उसी के आगे आप बढ़ोगे जिबूती, यमन दिखेगा। तो यहाँ पर जो नैरो पॉइंट है उसको आपका बब अल मंदेब कहा करते हैं और उसके ऊपर आपका रेड सी आता है। तो यमन के जो आपके हौतीस हैं वो चाहते हैं रेड सी को हम ब्लॉक करे रहे, और सोमालिया के जो पायरेट्स हैं वो समय समय पर क्या करते हैं कि इस प्रकार के काम किया करते हैं। इस कारण से Indian Navy यहाँ पर हम हमेशा डिप्लॉयड रहती है और इस बार Indian Navy को हम सभी को ट्रिब्यूट देना चाहिए कि उन्होंने इतना अच्छा काम किया हुआ है। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें और वॉर रिटर्न कोड का यूज कर लें जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाए।
जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।